नमस्कार, स्वागत आप सभी का। खबर असरदार आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं पुनीत मिश्रा।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। शुरुआत बुलेटिन की आज की सबसे बड़ी खबर के साथ। दुनिया में दुनिया भर में हड़कंप मचा हुआ है। इंडिया से अमेरिका तक हाहाकार दिखा।
एयरपोर्ट से लेकर बैंक तक ठप हो गए, शेयर बाजार से लेकर ट्रेन तक पर ब्रेक लग गया।
माइक्रोसॉफ्ट का server down होने की वजह से ये दिक्कतें सामने आई,
हालांकि अब ज्यादातर I T सेवाओं को बहाल कर लिए जाने की बात कही जा रही है।
लेकिन कुछ घंटों के server down ने दुनिया में कैसे हड़कंप मचाया, आइए जानते हैं।
थम गई दुनिया, उड़ान पर ब्रेक, बंद हुए बैंक, बाजार, दुनिया भर में हाहाकार। इंडिया से अमेरिका तक, ऑस्ट्रेलिया से ब्रिटेन तक, पूरी दुनिया में हाहाकार है। दुनिया भर के एयरपोर्ट से जहाज उड़ान नहीं भर पा रहे हैं। कई टीवी और ब्रॉडकास्ट कंपनियों के प्रसारण थम गए हैं। शेयर बाजार से लेकर बैंक तक बंद हो गए हैं। ये किसी साइंस फिक्शन फिल्म का सीन लगता है, जब कोई साइबर टेररिस्ट पूरी दुनिया को ठप कर देता है। लेकिन ये कोई फिल्म नहीं, हकीकत है। दुनिया भर में एयरपोर्ट, बैंक से लेकर कई सेवाएं ठप पड़ी हैं और इसकी वजह है माइक्रोसॉफ्ट का server down होना। एक सर्वर से पूरी दुनिया ठप हो गई। माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में खराबी आने से दुनिया भर में रेलवे, एयरलाइंस, बैंकिंग सेक्टर समेत स्टॉक एक्सचेंज तक की सेवाएं ठप पड़ गई हैं। सर्वर ठप होने से ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, ब्रिटेन, स्पेन समेत कई देशों में हड़कंप मच गया। कई अमेरिकी राज्यों में नाइन वन वन सेवाएं बाधित हैं। ब्रिटेन में ट्रेनों का परिचालन रुक गया है। जर्मनी के बर्लिन एयरपोर्ट पर फ्लाइट्स रद्द हैं। बैंक का काम ठप है। ऑस्ट्रेलिया में कई कंपनियां बंद हो गई हैं। अमेरिका में यू एस एयरलाइंस की सभी फ्लाइट्स ग्राउंड पर हैं।
माइक्रोसॉफ्ट का फेल हुआ, सारी दुनिया में उथल पुथल मच गई है। यहाँ लंदन में यहाँ हम ट्रेन लेने के लिए इंतज़ार में हैं, लेकिन ट्रेन की सर्विस कैंसिल हो चुकी है और ये केवल एक उदाहरण है। अगली ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ निश्चित नहीं कि वो भी चलेगी या नहीं।
माइक्रोसॉफ्ट का server down होने से भारत में भी हड़कंप है। एयरपोर्ट से विमान उड़ान नहीं भर पा रहे। इंडिगो, अकासा एयरलाइंस और स्पाइस जेट समेत कई एयरलाइंस के विमान उतारने पड़े हैं। दिल्ली और मुंबई एयरपोर्ट पर चेक इन समेत कई ऑनलाइन सेवाएं काम नहीं कर रही हैं। दिल्ली के एयरपोर्ट ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि वैश्विक I T संकट की वजह से उसकी कुछ सेवाओं पर असर पड़ा है। एयर इंडिया ने भी ट्वीट किया है और माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में खराबी आने से सिस्टम के प्रभावित होने की बात कही है। इंडिगो एयरलाइंस ने ट्वीट कर बताया कि माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में आई गड़बड़ी की वजह से यात्रियों को एयरपोर्ट पर इंतजार का समय लंबा हो गया है।
अमेरिका के यूनाइटेड, डेल्टा और अमेरिकन एयरलाइंस ने दुनिया भर में अपनी उड़ानों को रोक दिया है। इनकी जो भी फ्लाइट उड़ान में है उन्हें छोड़कर कोई भी विमान फिलहाल उड़ान नहीं भरेगा। ब्रिटेन में ट्रेन कंपनियों का ऑपरेशन रुकने की आशंका पैदा हो गई है। एक बड़ी ट्रेन कंपनी ने कहा कि बड़े स्तर पर I T की दिक्कतें आ रही हैं, इससे ट्रेनों के संचालन पर असर पड़ सकता है। I T system ठप होने की वजह से बर्लिन एयरपोर्ट में चेक इन में दिक्कत हो रही है। स्पेन में सभी हवाई अड्डों पर I T की दिक्कतें आ रही हैं। ब्रिटेन में Sky News channel off air हो गया है। ऑस्ट्रेलिया में टेलीकम्युनिकेशन ग्रुप टेल्स्ट्रा की सेवाओं में बाधा आ रही है। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में विमानों की उड़ान प्रभावित हुई है। यूनाइटेड एयरलाइंस ने अपनी सेवाएं रोक दी हैं। लंदन के भी स्टॉक एक्सचेंज में तकनीकी परेशानी देखने को मिल रही है।
लंदन के ट्रेन स्टेशन में हलचल मची हुई है, किसी को समझ नहीं आ रही कि वो कहाँ जाएं, क्या करें। सारे एयरपोर्ट्स पर डिस्ट्रप्शन हो रही है। यहाँ हीथ्रो एयरपोर्ट में, गैटविक एयरपोर्ट पे, ऊपर स्कॉटलैंड में एडिनबरा एयरपोर्ट में, मैनचेस्टर एयरपोर्ट में, हर जगह फ्लाइट्स को कैंसिल किया जा रहा है और यात्रियों को कुछ समझ नहीं आ रही कि वो अब क्या करें और आगे कब सर्विस जो हैं नॉर्मल तौर पर रिस्टोर होंगी।
माइक्रोसॉफ्ट का server down होने से पूरी दुनिया में हाहाकार है। माइक्रोसॉफ्ट का कहना है कि एज्योर क्लाउड और माइक्रोसॉफ्ट तीन सौ पैंसठ में गड़बड़ी की वजह से server down हुआ है। माइक्रोसॉफ्ट जल्द ही इसे ठीक करने की बात कह रहा है। भारत सरकार भी इस पर नजर बनाए हुए है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने एक्स पर लिखा कि Ministry of Electronics and Information Technology global outage के संबंध में माइक्रोसॉफ्ट और उसके सहयोगियों के संपर्क में है। इस आउटेज का कारण पता लगा लिया गया है और समस्या के समाधान के लिए अपडेट जारी कर दिए गए हैं। Bureau report, news eighteen.
इधर कावड़ यात्रा मार्ग की दुकानों पर नेम प्लेट अनिवार्य करने को लेकर बीते दिनों से यूपी की चर्चा पूरे देश में हो रही है।
अब सीएम योगी ने पूरे प्रदेश के लिए यह फैसला लिया है। पूरे यूपी में कावड़ मार्गों पर खाने पीने की दुकानों पर संचालकों, मालिकों का नाम और पहचान बतानी होगी।
और इसे लेकर कई पुलिस प्रशासन काम में जुटे हुए हैं, जिसे लेकर खुलासे भी हो रहे हैं।
हिंदू नाम वाले ढाबे या दुकानों के मालिक मुस्लिम निकल रहे हैं।
उन्होंने हिंदू देवी देवताओं की अपनी दुकानों में तस्वीर भी लगाई है। देखिए रिपोर्ट।
यूपी में कावड़ मार्ग पर पड़ने वाली हर दुकानों पर अब नेम प्लेट लगाना अनिवार्य होगा। सीएम योगी ने पूरे प्रदेश के लिए यह आदेश जारी कर दिया है।
आदेश के मुताबिक प्रदेश में नेम प्लेट पर दुकानों के मालिक के नाम और उनकी पहचान लिखनी होगी। इसके साथ ही हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट बेचने वालों पर भी कार्रवाई होगी। यूपी में बाईस जुलाई से कांवड़ यात्रा शुरू हो रही है। इसके पहले प्रदेश सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया है। योगी सरकार के आदेश के बाद पुलिस ने नेम प्लेट की चेकिंग भी शुरू कर दी है। मेरठ में पुलिस सड़क पर रेहड़ी पटरी वालों की नेम प्लेट चेक करती नजर आई। मुजफ्फरनगर में पुलिस प्रशासन के आदेश का असर दिखने लगा है और रेहड़ी वालों से लेकर ढाबा संचालक तक अपना नाम अपने प्रतिष्ठान के साथ लिख रहे हैं। हालांकि प्रशासन भी ये साफ कर चुका है कि ये आदेश धार्मिक भावनाओं को आहत पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि अप्रिय घटनाओं और विवादों को रोकने के लिए दिया गया है। आपको बताते हैं कि मुजफ्फरनगर में पहले क्या हो रहा था। संगम होटल को सलीम खान चला रहा था। रुड़की रोड पर welcome hotel को हाजी मुर्तजा संचालित कर रहे थे। मेरठ के शुद्ध छोले भटूरे को मेहराज चला रहे थे। जायका रेस्टोरेंट को तंजीम, इटालियन हट को नदीम चला रहा था। इनके अलावा नूर मार्केट में न्यू बाबा स्वीट्स को Naushad, Neelam sweets Arshad Ahmad, Anmol fruit unique plaza को जुबैर अहमद चला रहे थे। नाइस कन्फेक्शनरी जो बझेड़ी रोड पर है उसे इसरार चला रहा था। Good luck tea stall Bajhedi road पर ही है, उसे शमशाद चला रहा था। कांवड़ रूट पर दुकानों की पहचान के आदेश से पहले मुजफ्फरनगर में क्या कुछ होता था ये जरा तस्वीरों के जरिए भी देख लीजिए। आपको इन तस्वीरों में दिख रहा है कि रुड़की रोड पर ढाबे का नाम संगम शुद्ध भोजनालय है, लेकिन असल में इस ढाबे को चलाने वाला शख्स मुसलमान है जिसका नाम सलीम है। नया आदेश आने के बाद अब सलीम ने अपने ढाबे का सलीम शुद्ध भोजनालय का बोर्ड लगा लिया है, जिससे इनकी पहचान साफ है। पहचान में कोई कंफ्यूजन नहीं है। प्रशासन ने ऐसे सभी लोगों को निर्देश दिए हैं कि वो अपनी अपनी दुकानों पर अपना नाम जरूर लिखें ताकि कांवड़ यात्रा के दौरान कोई हंगामा ना हो। अमरोहा में नेशनल हाईवे किनारे काफी संख्या में मुस्लिम समाज के लोग हिंदुओं के नाम पर ढाबे संचालित कर रहे हैं। हैरानी की बात तो ये है कि मुस्लिम समुदाय के लोगों ने हिंदुओं के नाम पर रखे अपने ढाबों के नाम के साथ साथ ढाबों में हिंदुओं के भगवान की मूर्तियां भी लगा रखी हैं। इतना ही नहीं, ढाबे के बाहर लगे बोर्ड पर कहीं ओम तो कहीं सिख समुदाय के गुरु नानक देव की तस्वीर लगा रखी है, जबकि इन ढाबों के मालिक मुस्लिम हैं।
आपका फरमाना भाई कहाँ पर रहते हैं?
फरमान नाम है। सुभाषपुर डोर।
अच्छा, क्या करते हैं आप यहाँ पर?
होटल है अपना।
ये आप ही का होटल है? किस नाम से होटल है ये?
शिवा गोल्डन ढाबा।
अच्छा, कितने दिन हो गए होटल को?
होटल को हो गया चौदह पंद्रह साल हो गए।
सरकार के फैसले के बाद जहां एक तरफ सियासत हो रही है, वहीं स्थानीय लोग पुलिस प्रशासन की इस कार्रवाई का स्वागत भी कर रहे हैं ताकि किसी भी विवाद की स्थिति से बचा जा सके। न्यूज़ अठारह के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
अब सवाल यह उठता है कि कांवड़ यात्रा के रूट पर आखिर पहचान वाले आदेश की जरूरत क्यों पड़ी?
आखिर क्यों दुकानदारों से सरकार को यह कहना पड़ा कि भाई आप लोग अपनी अपनी दुकानों के सामने अपना नाम भी लगाइए।
इसके पीछे की वजह भी समझनी जरूरी है। असल में कई शिकायतें पुलिस को मिल रही थी।
शिकायतें मिल रही थी कि कांवड़ यात्रा के रूट पर हिंदू देवी देवताओं के नाम से मुस्लिम दुकानदार खाने पीने की दुकानें चला रहे हैं
और जिसकी वजह से कांवड़ियों में भ्रम की स्थिति बनी है।
इन आरोपों के पीछे की सच्चाई क्या है, इसकी वास्तविक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
कि कुछ लोग अपनी दुकानों के नाम, ढाबों के नाम, रेस्टोरेंट के नाम हिंदू धर्म के नाम पर लिखते हैं और जबकि चलाने वाले उनके मुस्लिम लोग होते हैं।
यूपी के मंत्री कहते हैं कि कांवड़ मार्ग पर दुकानों और ढाबों के नाम हिंदू देवी देवताओं के नाम पर होते हैं, लेकिन चलाने वाला मुसलमान निकलता है। इस बात में कितनी सच्चाई है, इसे सहारनपुर के बेहट से आए इस केस स्टडी से समझिए। जूस की दुकान पर बोर्ड में नाम लिखा है आर्यन जूस कॉर्नर, ऊपर में जय माता शाकुंभरी देवी और छिन्न देवी का नाम का नारा साफ साफ शब्दों में लिखा है। लेकिन इस जूस दुकान को चलाने वाले की पड़ताल की गई तो क्या निकला, अब जरा वो देखिए।
क्या नाम है तेरा?
मेरा नाम तैयब।
हम्म तो ये अब है जय माता की कैसे लिखवा रखा?
माता।
जय माता छिन्नमस्ता देवी, जय माता शाकुंभरी देवी।
ये पंडित नाथूराम जी ने ही लिखवा रखा है, पंडित जी ने लिखवा
हम्म
पहली नजर में इस जूस की दुकान को देखकर कोई भी ग्राहक यही समझेगा कि ये किसी हिंदू मालिक की दुकान है, लेकिन नाम की आड़ में भ्रम फैलाने की असल कहानी क्या है, अब जरा वो देखिए।
रखा जी।
आर्यन जूस सेंटर कौन है?
मैं हूँ जी।
तो आपने कैसे लिखवाया?
ये पंडित जी ने लिखवा रखा, पंडित नाथूराम जी की मार्केट है जी।
पंडित जी कौन है? तो उन्होंने लिखवाया, जबरदस्ती लिखवाया, आराम से लिखवाया?
जी नहीं, ज़बरदस्ती कुछ नहीं है, उन्होंने अपनी मर्जी से अपनी मर्जी से लिखवा रखा है।
नहीं, डी आई जी के पास जाएगी ना यहाँ आपकी ये मतलब ये।
जी जी मेरा नाम मोहम्मद अमजद है जी।
आप क्या नाम है आपका?
दुकान दुकान पंडित
मोहम्मद अमजद है।
सहारनपुर के बेहट में मौजूद ये जूस की दुकान कांवड़ यात्रा के मार्ग पर आती है, जहां यूपी सरकार का आदेश लागू है, लेकिन हिंदू नाम की आड़ में पहचान छिपाने का ये खेल कैमरे पर खुल गया।
जी जी मेरा नाम मोहम्मद अमजद है जी।
आप क्या नाम है आपका?
दुकान दुकान पंडित जी की है।
मोहम्मद अमजद है। आपने आर्यन फूड उस पे उस पे जय माता की और शाकुंभरी देवी लिखवा रखा है।
ये पंडित
आपको सी एम के आदेश पता है?
नहीं सर, मुझे क्या आदेश, मुझे तो मालिक ने लिखवा रखा है जिसकी दुकान मालिक है।
आ, पता नहीं ना आपको? ठीक है, ओके।
अब जरा मुजफ्फरनगर से आई इन तस्वीरों पर गौर कीजिए। रुड़की रोड पर बने इस ढाबे पर नया नया बैनर टंगा जा रहा है। सलीम शुद्ध शाकाहारी भोजनालय नाम से ढाबे की पहचान मुकम्मल हो रही है, लेकिन इस बैनर के टंगने से पहले ढाबे पर संगम शुद्ध भोजनालय का नाम चस्पा था, जिससे भ्रम की स्थिति थी। संगम शुद्ध भोजनालय का नाम और पहचान मुकम्मल नहीं हो रही थी। सरकारी फरमान जारी हुआ तो ढाबे के मालिक के नाम पर नया बैनर टांगा गया।
और इधर मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं तो मध्य प्रदेश में सुंदरकांड को लेकर सियासत गरमाई हुई है।
कांग्रेस ने थाने में हुए निजी कार्यक्रम को लेकर पुलिस कमिश्नर से मुलाकात की और संबंधित थाना अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की।
उधर पुलिस कमिश्नर ने मामले में कार्रवाई करते हुए टी आई को नोटिस जारी कर जवाब मांग लिया।
ये मामला गुरुवार का है जब कांग्रेस प्रदर्शन करते हुए अशोका गार्डन थाने पहुंची थी और इसी दौरान सुंदरकांड का पाठ हो रहा था
और इस पर कांग्रेस ने ऐतराज जताया था।
मध्य प्रदेश में सुंदरकांड को लेकर सियासत गर्मा गई है। कांग्रेस ने जीतू पटवारी के नेतृत्व में कमिश्नर से मुलाकात की। कांग्रेस ने जब बीजेपी को थाने में सुंदरकांड की अनुमति मिल सकती है तो कांग्रेस को भी मिलनी चाहिए। कांग्रेस हर थाने में धार्मिक आयोजन करेगी।
कमिश्नर साहब को कहा है कि या तो पूरे भोपाल में निजी आयोजन की हमें अनुमति दें, हम भी पूरे थानों में एक साथ अपना अपनी धार्मिक परंपराओं के साथ अपना आयोजन करना चाहते हैं, या फिर सर्विस बुक का पालन करें। सर्विस बुक एक अधिकारी को शपथ लेकर पालन करने की अनुमति देती है। अगर सर्विस बुक का पालन करना है तो अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करो, सस्पेंड करो, या फिर आपको आयोजन करने की अनुमति सही दिखती है तो फिर हमें भी, कांग्रेस पार्टी को भी सारे थानों में एक साथ भोपाल के आयोजन करने की अनुमति दो, सुंदरकांड करने की अनुमति।
कांग्रेस की शिकायत पर भोपाल पुलिस कमिश्नर ने अशोका गार्डन थाना प्रभारी को नोटिस जारी किया है। कमिश्नर ने टी आई हेमंत श्रीवास्तव से आयोजन को लेकर स्पष्टीकरण मांगा है।
थाना स्तर पर उसमें एक अनुमति दी गई थी। सामान्य तौर पर थानों में, कई थानों में जहां बहुत सारे मंदिर हैं, मजार हैं, अनेक दूसरे कई जो धार्मिक स्थल हैं, उस तरह के स्थल पूर्व से थानों में मौजूद हैं, इन जगहों पे आयोजन होते हैं, लेकिन इन जगहों पे निजी व्यक्तियों को समानता अनुमति नहीं दी जाती है। तो थाना प्रभारी के स्तर पर ये त्रुटि हुई थी और इसके लिए थाना प्रभारी का स्पष्टीकरण लिया गया है और उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
दरअसल गुरुवार को कांग्रेस ने नर्सिंग घोटाले को लेकर प्रदर्शन किया। इस दौरान कांग्रेस नेता अशोका थाने में मंत्री विश्वास सारंग के खिलाफ एफ I R दर्ज कराने पहुंचे। इस दौरान थाने में सुंदरकांड का आयोजन चल रहा था। कांग्रेस के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने भी इसको लेकर सवाल उठाए थे। कांग्रेस ने इस कार्यक्रम को निजी आयोजन बताया था। कांग्रेस का कहना था कि थाने में निजी आयोजन नहीं किया जा सकता है। इसके बाद प्रदेश में इसको लेकर सियासत गर्मा गई। अब कांग्रेस ने भी सभी थानों में धार्मिक आयोजन करने की अनुमति मांगी, जिस पर भोपाल कमिश्नर ने कहा कि थाने में निजी आयोजन नहीं हो सकते हैं। संबंधित टी आई से कार्यक्रम के आयोजन को लेकर स्पष्टीकरण मांगा गया है। न्यूज़ अठारह के लिए भोपाल से शैलेंद्र चौहान की रिपोर्ट।
गुजरात में चांदीपुरा वायरस कहर बनकर तेजी के साथ फैल रहा है।
वायरस बच्चों को अपना शिकार बना रहा है
अभी तक पंद्रह से ज्यादा बच्चों की मौत हो चुकी है इस वायरस से।
और तेरह जिलों में इसने दस्तक भी दे दी है।
गुजरात सरकार वायरस की रोकथाम के लिए लगातार काम भी कर रही है। रिपोर्ट देखिए।
गुजरात में बच्चों के लिए जानलेवा बनता जा रहा चांदीपुरा वायरस तेजी से पैर पसार रहा है। हर तरफ इस वायरस का खौफ है। चांदीपुरा ने अपना दायरा गुजरात के बाहर भी बढ़ा लिया है। ये वायरस अभी तक पंद्रह से ज्यादा बच्चों की जान ले चुका है। डॉक्टरों के मुताबिक वायरस सीधे बच्चों को अपनी जकड़ में ले रहा है। वायरस सीधे बच्चों के दिमाग पर असर डालता है। गुजरात के अलावा चांदीपुरा वायरस ने महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश के बच्चों को अपनी चपेट में लिया है। लेकिन इसकी चपेट में सबसे ज्यादा गुजरात है। गुजरात के तेरह जिलों में ये वायरस महामारी की तरफ फैलता जा रहा है। जामनगर, साबरकांठा, अरवली, खेड़ा, मोरबी, राजकोट, गांधीनगर, अहमदाबाद, महसाणा, हिम्मतनगर, महिसागर, सुरेंद्रनगर, पंचमहल में वायरस की दहशत दिख रही है। संदिग्ध वायरस से हिम्मतनगर में छह तो वहीं राजकोट में पांच जान जा चुकी है। वायरस के पांव पसारने से गुजरात सरकार भी एक्शन मोड में आ गई है। बीमारी की रोकथाम के लिए राज्य सरकार ने सभी जिलों के जिला अधिकारियों के साथ बैठक की और स्कूलों को भी निर्देश दिए गए हैं। चांदीपुरा वायरस खास तौर पर बच्चों को अपना निशाना बनाता है। ये नौ महीने से लेकर चौदह साल के बच्चों को ज्यादा प्रभावित करता है। वायरस से इंसान दिमागी बुखार की जकड़ में आ जाता है। कहा जाता है कि ये वायरस मच्छर और मक्खियों के काटने से फैलता है।
और इसको सी एच पी वी कहते हैं शॉर्ट में। ये एक आर्बो वायरस है, आर्बो वायरस फैमिली से आता है, जिसमें रेबीज का वायरस भी शामिल है। और एक तरह की गंदे पानी में और गंदगी में रहने वाली फ्लाई होती है, मक्खी होती है, जिसको हम सैंड फ्लाई कहते हैं, जिसका बायोलॉजिकल नेम फ्लेबोटोमी है। और इसके अलावा ये डेंगू फैलाने वाला जो मच्छर है एडीज इजिप्टाई, इसके जरिए भी ये वायरस फैलता है। जब ये मक्खी बैठती है शरीर पर या मच्छर काटता है तो ये वायरस शरीर में जा सकता है।
जहां एक तरफ राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने वायरस प्रभावित इलाकों में निगरानी के आदेश दिए हैं, तो दूसरी तरफ कर्मचारी ग्रामीण इलाकों में दवा के छिड़काव के साथ साथ लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं।
बहुत फेटल डिजीज़ है क्योंकि बहुत कम समय में चौबीस से अड़तालीस घंटे में ये ब्रेन के पकड़ लेता है और मोर्टेलिटी हो जाती है। इसलिए ज़रूरी है कि हम इमीडिएटली हाइजीन का ध्यान रखें। अगर शहर में चल रहे हैं, घरों में हैं तो सफाई ध्यान रखें, कपड़े ऐसे पहने जिसमें हाथ पैर एक्सपोज ना हो, पूरी बाहों के इस नीचे पैर ढके रहें और मस्कीटो से अगेंस्ट रेपेलेंट्स यूज़ करें, सफाई रखें और जैसे ही लक्षण होता है इमीडिएटली हॉस्पिटल जाएं, क्योंकि सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही इसका अप्रोच है, कोई एंटीवायरल थेरेपी नहीं होती है और सपोर्टिव ट्रीटमेंट से इमीडिएटली इसको कंट्रोल किया जा सकता है, जल्दी अगर पहुँचे अस्पताल तो।
ये वायरस बालू मक्खी यानी सैंड फ्लाई के जरिए फैलता है, जो कच्ची दीवारों की दरारों में और नमी वाले वातावरण में अंडे देती है। इसीलिए लोगों के घरों में दवा का छिड़काव किया जा रहा है।
ये बरसात का मौसम है, ऐसे में कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ पर कूड़ा है या पानी भरा हुआ है वहाँ से बचें और जितने भी मॉस्किटोज़ हैं या जितनी भी तरह की फ्लाइज़ हैं उनसे बचा जाए। और ये जो सैंड फ्लाई होती है इससे ख़ास तौर पर ध्यान रखना होता है क्योंकि और जहाँ पर सबसे ज़्यादा इसका संक्रमण है वहाँ पर कोशिश की जाए कि लोगों को इस बीमारी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक किया जाए।
इस वायरस का पहला मामला उन्नीस सौ पैंसठ में महाराष्ट्र में सामने आया था। नागपुर के चांदीपुर में इस वायरस ने सबसे पहले दस्तक दी थी। गुजरात में साल दो हज़ार दस में चांदीपुरा वायरस के उनतीस मामले सामने आए थे। तब सत्रह बच्चों को संक्रमण हुआ था। Bureau report, news eighteen.
और इसी के साथ खबर असरदार के इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही।
खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा।